ऐसा कुछ चाहिए ना आपको। इसमें देखो क्या है, ये लेफ्ट हैंड साइड हो गया। अब ये डिस्प्ले ऊपर आएगा, यहाँ पे डिस्प्ले आ गया और ये लेफ्ट हैंड जो है लेफ्ट में चला गया और ये लीवर जो है आपके राइट की तरफ निकलते हुए आ गए। इस तरीके का चाहिए आपको सिस्टम। अब ये कैसे होगा ये मैं समझाता हूँ आपको। ये जब आप देखेंगे तो ये प्लस का निशान ये बता रहा है कि ये गेट अभी राइट हैंड है। तो इसे करने के लिए पहले जो यहाँ ब्लैक पेच लगे हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच और छः, इन ब्लैक पेचों को खोल के प्लेट को अलग कर लेंगे अपन। ये प्लेट अलग हो जाएगी। उसके बाद में ये जो वाइट वाला पेच है, बड़ा वाला प्लस का, इसको भी अलग कर लेंगे अपन। मैंने खोल के रख रखा है ये दिखाने के लिए पहले से ही। ये देखिए पेच अलग हो गया। ये पेच अलग होने के बाद में अभी भी ये रोटेट नहीं होगा, तो इसके लिए चार पेच जो हैं, इन चारों पेचों को खोल के अलग कर लेंगे और इसको निकालेंगे सावधानी से, इसको अलग रखेंगे। और ये जो इसका अंदर का है जिसमें तीर का निशान लगा रहता है, इसको उठा के अलग रखेंगे साइड में। और फिर जो है अब हैंडल को रोटेट करेंगे। ये देखो हैंडल बड़े प्यार से आराम से ऐसे रोटेट हो जाएगा। ये आपका हैंडल रोटेट हो गया। अब ये रोटेट होने के बाद आपको क्या करना है, ये जो हिस्सा अपन ने हटाया ना ये वाला, इसको ये जो छेद, ये जो बड़ा वाला पेच है ना, उसकी तरफ मुंह करते हुए लगाना है, ठीक है। इसका ये वाला हिस्सा इधर, यानी इसका ये वाला हिस्सा, बड़ा वाला हिस्सा इधर मुंह करते हुए, ताकि ये 270 डिग्री घूम सके, प्लस 90 और ये इधर माइनस नाइन्टी, वन एट्टी डिग्री इस तरीके से रोटेट हो सके, ठीक है। ये इधर मुंह करते हुए लगाना है, ये इस, ये ऐसे छोड़ देना है जो भी है। उसके बाद वापस से जो है इसके ऊपर की जो अपन ने प्लेट हटाई है इसको कस देनी है, इसके ऊपर ये प्लेट इसके ऊपर कस देनी है। अभी अपन ने देखो ये चारों पेज कस दिए, ये एकदम टाइट कसने हैं पेज, ये चारों पेज कस दिए और इस वाले पेज को कस दिया। अब आप देखोगे ना इस प्लेट्स के साथ में मैच करोगे तो ये देखो प्लस का निशान जो है ना automatic left hand left side की तरफ आ गया, ये प्लस का निशान जो है ना। अब इसको कसेंगे ना इसके ऊपर जो लेफ्ट की साइड की तरफ आ जाएगा, इसका मतलब अब ये हैंडल जो है लेफ्ट हैंड से खुलने वाला हो गया राइट की जगह, ठीक है ना। अभी मैं कस के आपको बताता हूँ कैसे ये लेफ्ट हैंड से खुलेगा। ये सारे पेच कस दिए, टाइट हो गया, ये हैंडल इधर आ गया। और वापस से जो इसका पिछला वाला हिस्सा है उसमें ध्यान रखना है कि ये जो पिछला वाला हिस्से का हैंडल है इसमें ये प्लस वाला जो पेच है ये दो वायर की तरफ रखना है, यानी ये पेच इस वायर की तरफ, ये इधर नहीं, इधर चार वायर की तरफ नहीं रखना है, दो वायर की तरफ रखना है।
ये देखो इस तरीके से लग गया। अब इसमें जो खास चीज़, खास बात जो है ध्यान रखने की, यही चाहिए था ना, अब ये गेट लेफ्ट हैंड से खुलेगा, ठीक है ना। अभी मैंने लेफ्ट हैंड से पकड़ रखा है इसको, तो इसका मतलब लेफ्ट हैंड से ही हैंडल पकड़ने में आएगा अब इसका। लेकिन अब इसको भी ऑपरेट करने के लिए एक चीज़ का ध्यान रखना है, वो इसमें जो है वो ये देखो मैं बताता हूँ, ये जो तीर का निशान है ना, ये वापस सेंटर की तरफ रखना है, यहाँ इधर नीचे। और ये देखो प्लस का निशान अब किधर आ गया, लेफ्ट हैंड साइड में आ गया है। ये जो लिख रहा है ना लेफ्ट, ये लेफ्ट में आ गया है। और ये तीर का निशान नीचे ही रखना है बस। ये मोटा, और इसमें जो खास बात ध्यान रखनी है वो ये रखनी है कि ये जो मोटाइज का ये वाला हिस्सा है, यदि gate inside opening left side opening हो तो मैंने एक वीडियो दिया है, उसमें आप इसको देख सकते हैं, इसको उल्टा सीधा कैसे करना है ताकि राइट लेफ्ट ओपनिंग होए। ये ऊपर की तरफ ही आएगा, मतलब जहाँ पे पासवर्ड डालते डालते हैं ना अपन, ये उधर की तरफ आएगा। कहीं इसको ऐसे उल्टा मत लगा देना, बहुत लोग उल्टा कर देते हैं, गड़बड़ हो जाती है। ये ऐसे ही लगेगा, मतलब ये पासवर्ड की तरफ आएगा। अभी लेफ्ट हैंड का जो लॉक लग गया है, इसमें प्रॉब्लम एक ये होती है कि लोग बाग राइट हैंड की फिंगर लर्न करा लेते हैं और लेफ्ट हैंड से इसको पकड़ के खोलते हैं, तो वो गड़बड़ हो जाती है। तो हमेशा ध्यान रखना है, लेफ्ट हैंड वाले जो लॉक हैं, जो लेफ्ट हैंड से ऑपरेट होने हैं, उन वाले लॉक में आपको लेफ्ट हैंड की फिंगर लर्न करानी है और लेफ्ट हैंड की फिंगर लर्न करा के इसको ऑपरेट कराने के लिए करना है। ये खास तौर से ध्यान रखना है इंस्टॉलर लोग जो होते हैं उनको कि राइट हैंड की फिंगर लर्न ना कराएं। तो ये अब जो है जैसे अपन ने फिट किया, ये ऊपर करने से ऊपर करने से लॉक हो गया। और अब इसको खोलने के लिए ये इसको किया और ये जो है बड़े आराम से खुल जाता है। तो और अंदर से तो है ही है, अंदर से आप जैसे इसको ऊपर से अंदर की तरफ से वैसे ही रख लो, इसको जैसे ऊपर करेंगे लॉक हो गया और अंदर से तो खुल ही रहा है।